जैसा कि हम सभी जानते हैं कि दवाई किसी भी स्वास्थ्य समस्या से संबंधित समस्या को दूर करने के लिए लिया जाता है। जब किसी भी इंसान को किसी तरह की बीमारी होती है तो वह दवाओं का उपयोग करता है, जिसके लिए हम किसी डॉक्टर के पास जाते हैं या खुद मेडिकल स्टोर से दवाएँ लेकर उनका सेवन करते हैं। जल्दी आराम पाने के लिए हम एंटीबायोटिक दवाओं का प्रयोग करते हैं, जिससे हमें जल्दी आराम मिल जाए। एंटीबायोटिक को जीवाणु संक्रमण, बैक्टीरियल इन्फेक्शन से लड़ने में मदद के लिए बनाया जाता है तथा इसकी सहायता से कई बीमारियों का इलाज भी किया जाता है। इन एंटीबायोटिक का उपयोग अब अधिक मात्रा में होने लगा है। लेकिन क्या कभी आपने दवाई खरीदते वक्त यह ध्यान दिया है कि इनके रैपर के पीछे R X, N R X, X R X क्यों लिखा होता है? ऐसा क्यों होता है? इसे लिखे होने के लिखे होने का मतलब क्या होता है? तो नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि दवाओं के रैपर के पीछे Rx, NRx और XRx क्यों लिखा होता है। लेकिन अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें तथा साथ में घंटी का बटन भी दबाइए, जिससे कि हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए हम जानते हैं कि Rx, NRx और XRx का दवाओं का उपयोग क्यों और किस लिए किया जाता है और इनका मतलब क्या होता है। तो सबसे पहले बात करते हैं Rx, जिनके रैपर, जिन दवाओं के रैपर के पीछे Rx लिखा रहता है। तो जिस पर Rx लिखा होता है उसका मतलब वह डॉक्टर के द्वारा लिखा गया है। यह दवा केवल उसी मरीज को दी जा सकती है जिसे डॉक्टर ने अपने पर्चे पर लिखकर दिया है। तो उस दवा का उपयोग केवल वही मरीज कर सकता है जिसको डॉक्टर ने उस पर्चे पे लिख के दिया है। अगला है NRx। तो इस तरह की दवा तभी बेची जा सकती है जब इन्हें किसी डॉक्टर के द्वारा पर्चे पर लिखकर दिया गया हो। जिनके पास नशीली दवाओं से संबंधित लाइसेंस होता है वही इसको लिख सकते हैं। जैसे मनोचिकित्सक, एनेस्थेसियोलॉजिस्ट इसका उपयोग कर सकते हैं। तो अब बात आपको क्लियर हो गई होगी कि दवा के रैपर के पीछे NRx क्यों लिखा होता है। इस तरह की दवा तभी बेची जाती है जब इन्हें किसी डॉक्टर के द्वारा पर्चे पर लिखकर दिया गया हो, तभी कोई मेडिकल स्टोर वाला इन्हें दे सकता है। जिनके पास नशीली दवाओं से संबंधित लाइसेंस होता है वही इसको लिख सकते हैं, जैसे मनोचिकित्सक, एनेस्थीसियोलॉजिस्ट, इस तरह के लोग इसका उपयोग इस तरह के डॉक्टर करते हैं। इनका उपयोग अक्सर एंटी एंजाइटी, एंटी डिप्रेशन में किया जाता है इन दवाओं का उपयोग। अगला है XRx. तो XRx दवाओं का उपयोग सबसे पहले आपको बता देते हैं कि मेंटल disorder में किया जाता है। XRx लिखी हुई दवा एक ऐसी दवा है जिसे आप डॉक्टर को बेच सकते हैं, जिसके पास लाइसेंस होता है उसी डॉक्टर को आप बेच सकते हैं जिसके पास लाइसेंस होता है। जैसे एनेस्थीसियोलॉजिस्ट, इस तरह की दवा को डॉक्टर सीधे मरीज को दे सकता है। कोई व्यक्ति इसे किसी भी मेडिकल स्टोर से नहीं खरीद सकता, भले ही उसके पास डॉक्टर की पर्ची क्यों न हो। न तो मेडिकल स्टोर वाले को खरीदने की अनुमति रहती है और न ही बेचने की, उनके लिए अथॉरिटी इस दवा की नहीं होती। तो दोस्तों, अब आप जान गए होंगे कि XRx दवाओं का उपयोग कौन करता है और कब करता है। इनका उपयोग मेंटल disorder या मानसिक रोगों के लिए किया जाता है। जिनको मानसिक रोग हुआ रहता है उनके इलाज में XRx जिस दवा के रैपर में पीछे लिखा होता है उसका उपयोग किया जाता है। इसमें कई दवाएं होती हैं। इसे ऐसे डॉक्टर को बेच सकते हैं जिसके पास नशीली दवाओं का या लाइसेंस होता है, जैसे एनेस्थीसियोलॉजिस्ट। इस तरह की दवा को डॉक्टर सीधे मरीज को दे सकता है। कोई व्यक्ति इसे किसी भी मेडिकल स्टोर से नहीं खरीद सकता। तो अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि दवाओं के रैपर के पीछे R X, N R X, X R X क्यों लिखा रहता है। एक बार शॉर्ट में और बता देता हूँ। Rx उस वो दवाई होती है जिनको डॉक्टर मरीज को पर्चे पे लिख के देता है, केवल मरीज वही मरीज इसका यूज कर सकता है। और NRx का उपयोग एंटी एंजाइटी, एंटी डिप्रेशन को सही करने के लिए किया जाता है। और XRx दवाओं का उपयोग मेंटल सभी मानसिक रोगों के इलाज के लिए किया जाता है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें तथा शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।